Hello guys, welcome to Rohitbaazi. और आज मैं बनाने वाली हूँ रोहित के लिए Bread pakora, because कल मैंने बनाई थी कढ़ी और उसका एक बैटर थोड़ा सा मेरे पास बच गया था और ब्रेड भी थी, तो मैं बनाने वाली हूँ Bread pakora. और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आलू बॉयल हो रहे हैं और फटाफट अब इसकी तैयारी करते हैं, क्योंकि शाम के स्नैक्स के लिए रोहित को कुछ ना कुछ चाहिए होता है। तो आज बनाते हैं Bread pakora और रोहित सॉस के साथ खाएंगे और मैं खाऊंगी ग्रीन चटनी के साथ। तो चटनी की प्रिपरेशन
ये आप देख सकते हैं, ये है ग्रीन चटनी के लिए सामान। इसमें है धनिया, पुदीना, मिर्च और एक टमाटर, और इसमें गार्लिक और जिंजर नहीं पड़ेगा, ये प्रॉपर नॉर्मल सात्विक बनेगी, क्योंकि मुझे वो गार्लिक और वो वाली गार्लिक और जिंजर वाली चटनी पसंद नहीं है। और हम इसको अभी धोएंगे और प्रॉपर बनाएंगे चटनी।
एक टिप देती हूँ चटनी बनाने की, चटनी में एक्सेस वाटर मत डालिए। वो जब वो ग्राइंड होता है तो अगर हम उसमें एक्स्ट्रा पानी डालेंगे, क्योंकि टमाटर में ऑलरेडी पानी होता है, अगर हम उसमें पानी डालेंगे तो बहुत वाटरी हो जाती है और उसका जो प्रॉपर फ्लेवर है वो पानी ही बन जाता है और जो सूखी सूखी रहती है ऊपर रह जाती है और बहुत दिन तक फिर वो रहती भी नहीं। और एक और चीज़, जब आप चटनी बनाएं तो चटनी में सिर्फ नमक का यूज़ करें, बाकी और कुछ यूज़ ना करें। बहुत से लोग मैंने देखे बहुत सारी चीज़ें पता नहीं क्या क्या मसाले डाल देते हैं चटनी में। चटनी का मेन मकसद ही आ, सिर्फ नमक और जो उसमें हर्ब्स हैं जैसे धनिया, पुदीना, मिर्च, ये सब हो गया, इसका फ्लेवर आना चाहिए और कुछ उसमें एडिशनल मसाले नहीं होने चाहिए। तो मैं बनाती हूँ चटनी। ये चटनी हम लोगों की बनके तैयार है। और मैं एक चीज़ और आप लोगों को बताती हूँ कि धनिया का फ्लेवर है जो वो बहुत ज़्यादा आता है, क्योंकि धनिया एक टाइम के बाद कड़वी हो जाती है, तो इसमें धनिया का ज़्यादा प्रयोग ना करें चटनी में। पुदीना का आप फिर भी कुछ ज़्यादा कर सकते हैं, बट धनिया ज़्यादा मत कीजिएगा क्योंकि धनिया कड़वी हो जाती है। तो इसमें अगर आपका टमाटर है तो ठीक है, आपको टमाटर का खट्टापन पसंद है तो ठीक है, अदरवाइज इसमें थोड़ा सा लेमन का जूस भी डाल सकते हैं। मैं जो थोड़ा सा भी डाल रही हूँ। ये है लेमन और मैं इसको चटनी में डालने वाली हूँ। वैसे हर चीज़ में खटास नहीं होनी चाहिए, मिठास होनी चाहिए, बट चटनी में रिक्वायर्ड होती है। ये मेरी रैम थोड़ी सी अजीब लग रही है होगी आपको, बट ठीक है, बनाने की कोशिश करते हैं।
जैसा कि मैंने कहा है, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में मेरी चटनी हमेशा कड़वी होती थी। कड़वी सिर्फ इसलिए होती थी कि मुझे लगता था हमेशा से अगर मैं आ, आ, क्या बोलते हैं उसे, धनिया को बहुत ज़्यादा डालूंगी तो बहुत टेस्टी चटनी बनेगी। बट मेरे पापा ने एक दिन मुझे बोला कि धनिया हमेशा कड़वा करती है चीज़ों को। धनिया का एक एक लिमिटेड स्वाद होता है जो आपको रिक्वायरमेंट के हिसाब से डालना चाहिए। आप कभी भी देखो, आप नॉर्मल कोई भी चटनी बनाते हैं उसका अलग से स्वाद सिर्फ इस वजह से आता है कि आपकी चटनी में बाकी चीज़ें कम और धनिया ज़्यादा हो गया तो वो कड़वापन लेकर आता है। तो धनिया को थोड़ा सा प्यार से डालिएगा और सोच समझ के डालिएगा, मेजरमेंट से डालिएगा। और यहाँ पे मेरे आलू भी ऑलमोस्ट उबल गए हैं।
हाँ जी, तो थोड़ा मैं भी शामिल हो गया हूँ कुकिंग सेशन में, और रंजना ने ये
आ, हमारे आलू बॉइल्ड हो गए हैं और इसमें हम प्याज टमाटर कच्चा डालेंगे। अपना अपना फ्लेवर है, आप डालो मत डालो, बट मेरे को ज़्यादा अच्छा लगता है।
यस हाँ जी, तो आज क्या बन रहा है? Bread pakora ना, है ना?
हाँ, वो कल की कड़ी का वो बचा था,
हाँ, तो bread pakora special by chef Ranjana चल रहा है। और मैंने ये देखिए क्या रखी है बनने के लिए, चाय। चाय हम पीते नहीं थे, बट कुछ टाइम से कुछ टाइम से पीने भी लग गए हैं, है ना?
दूध पड़ा था,
मतलब ऐसे बना, स्पेशली चाय बना के नहीं, जैसे कभी कुछ बनाया तो
दूध भी नहीं, और दूध भी तो बच जाता है जब मेहमान कोई आता है घर पे।
हाँ वही तो दिखाता हूँ आगे। अभी आलू में सब कुछ मिक्स कर रही है शालू।
और आलू में हल्की सी मिर्च ज़्यादा चाहिए होती है क्योंकि फिर आलू फीके लगते हैं। नमक मिर्च ना, चाहे आलू का पराठा हो चाहे वो कुछ भी आलू की फीलिंग जिसमें भी डले, उसमें थोड़ा सा मसाला तेज होना चाहिए, अदरवाइज वो फिर आलू फीके लगते हैं।
यस, मसाला बढ़िया होना चाहिए।
मैं हाथ से इसलिए नहीं कर रही, फिर मेरी हाथ।
तो ये आ गई कस्तूरी मेथी,
और इसको भी बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, इसका भी फ्लेवर बहुत हैवी होता है, नहीं तो फिर ये पूरा ओवरकम।
हल्का सा, और एक इसमें स्पेशल चीज जाएगी, चीज जाएगी, यस चीज जाएगी,
स्पेशल चीज जाएगी, चीज स्पेशल चीज चीज जाएगी।
चीज जाएगी। और आलू और ब्रेड पे भर रहे हैं,
और आलू, यस, आलू को भरने में कंजूसी ना करें क्योंकि फ्लेवर तो इसी का ही है।
बेहिसाब भर दें आलू।
हम्म
और और फिर से एक बार मेरी चाय हो।
आह चीज वो आपकी मर्जी है, आप उसे पूरा डालें, ग्रेट करके डालें।
चीज स्लाइस, मोज़रेला,
हाँ, नहीं, ये चीज स्लाइस है, ये पूरी चीज हम, हाँ इससे पहले हम लोगों ने मोज़रेला डाली थी
ये तो चीज स्लाइस है ना, मगर मोज़रेला भी वैसे करके डाली थी। यस
एक और। और मैं और रोहित ही हैं तो हम चार ही बनाएंगे, दो रोहित के लिए, दो मेरे लिए।
यस, आलू की फीलिंग ये तैयार, वाह, दो और।
ये दो तैयार, दो और बनाएंगे।
यस, अब बोलो
लोगों ने ये हम लोगों ने बैटर में भिगा दिया है। और मुझे बहुत ज़्यादा वो पसंद नहीं है, बेसन की लेयर बहुत हैवी पसंद नहीं है, तो इसमें मैं सिर्फ रनी करके, मतलब इसका बैटर बहुत रनी बनाया है मैंने।
लेयर।
और इसको थोड़ी देर रखेंगे ताकि ये चिपक जाए, ये टूटे ना।
और हमने कढ़ाई में भी रख दिया है तेल गरम होने को,
हाँ, ताकि ये फटे ना। और इसको एक एक ही डालेंगे हम, क्योंकि ये हैवी है, ये टूटने फटने का बहुत डर रहता है।
वो रहता है
तो
बस।
यस, देखते हैं ये हो गया।
ये
यस, और इसे बहुत ज़्यादा आराम से डालें।
हो गया, हो गया, आराम से करो यार।
और सबसे ज़्यादा जो रिस्की काम है वो यही है, सबसे ज़्यादा रिस्की काम
ये देखिए एक तरफ से बढ़िया पक गया है, अब दूसरी तरफ से पक रहा है।
एक तरफ से। और एक बार में एक डालें प्लीज़, बहुत सारे ना डालें क्योंकि ये फटने के बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे इसके।
हम्म हाँ जी, तो फाइनली Bread pakora और चाय बन चुकी है। मैं दिखाता हूँ एक सेकेंड।
ये हमारे Cheese wale Bread pakora, तो ये सिर्फ हम लोगों ने तीन बनाए, चार करे थे बट एक बहुत हैवी हो जाता तो तीन ही फ्राई करे हैं। इसमें आप चीज़ देख सकते हो
ये ग्रीन चटनी, चाय और सॉस।
और चाय और चटनी चटनी ये आप मेरी प्लेटिंग देख सकते हो। जैसे मैंने आपको कहा था, अगर देखो ये वाटरी हो गई है, वाटरी इसलिए हुई है, इसमें नमक मैंने बहुत पहले डाल दिया था, मिस्टेक थी मेरी। जब भी आप चटनी को खाएं, कंज्यूम करें तो थोड़ा थोड़ा नमक उसी टाइम डालें। और ये पानी नमक ने छोड़ा है, और ये देख सकते हैं आप, इसमें जो बैटर था मेरा उसमें भी नमक था, आलू में भी नमक था और चीज़ भी नमक है, चीज़ में भी नमक है, तो वो बैलेंस बहुत बढ़िया आ रहा है, कोई भी ओवरलैप नहीं हो रहा और नमक बहुत अच्छा हुआ है, बहुत अच्छा हो रहा है। ट्राई कीजिएगा, इसकी रेसिपी बनाते बनाते आपको पता चली गई होगी कैसी है।
सो गाइस, Rohitbaazi को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और ये मुझे टाले जा रहे हैं कि तेरा चैनल बनाएंगे, और मुझसे फिर आज इन्होंने ये इतनी अच्छी चीज़ बनवा ली और मेरा चैनल नहीं बनाया। बहुत जल्द मैं अपने चैनल के साथ आऊँगी। Bye bye. Like share comment subscribe करना ना भूलें Rohitbaazi को। Bye bye.